आननलो प्रतिदिन जीवन का में स्वागत है आज हम अपना प्रवचन अनुशासन वा आत्मनियंदरन पर चालू रखेंगे और मुझे पता है कि आप उत्साहित है आज हम चर्चा करेंगे कि सही कारिय करना और फिर उसे लगन से करना कितना महत्वपूर्ण नहीं मैं लोगों से सारा समय ये कहती हूँ कि हमने गलत कारिय लगन से किये और इसी वज़े से हमारे जीवन में गड़बड़ है आज हमें समझना होगा कि केवल हर समय सही कार्य करने से हमारे जीवन नहीं बदलेगा, हमें इसे बार-बार-बार करना होगा, मेरे साथ बने रहिए, हम अनुसाशन वा आत्मनियंत्रन पर चर्चा जारी रखेंगे. पहला कॉरिंथूस छे का बारा जो बचन मैं आज पढ़ूँगी वो मेरा मन पसंद, वो इतना कुछ बताती है। ना तो उसके अधिकार के नीचे दबूँगा। प्रयत्ना करती रहूंगी मैं चाहती हूं आप ये समझे आप इतना कुछ करके छूड़ जाएंगे और तब भी स्वर्ग जाएंगे पर इसका अर्थ ये नहीं हुआ कि आप कि आप इस यात्रा का आनंद ले पाएंगे यहां कितने लोगों ने मसी को मुक्ति दाता स्विकार किया है और सच मुझ मानते हैं कि येशु प्रबू है वे मानते हैं कि केवल वही स्वर्ग जाने का एक मारग है उनके पास सही सिद्धान्थ है और वे येशु पर विश्वा करते हैं और मानते हैं कि हम मसी हैं तब अपने जीवन लगातार गडबर में क्यूं होते हैं तब हमारी गवाई नहीं बनती जिनके जीवन टूटे फूटे हैं वो दूसरा टूटा फूटा जीवन नहीं चाहते वो हमको खुश देखना चाहते हैं वो हमको शांती में देख कि हममारी हैं आपकी समसियां हो सकती हैं पर नहीं आफ cleared भी आप विजयां हो सकते हैं क्योंकि पॉल्स बोलता है इन सब परिस्तितियों के बीच हम विजय भरा जीवन जी सकते हैं अब जानते हैं वो क्या कह रहा था मेरी समस्या तो है परन्तु मेरा वहवार अच्छा है तो यू हुई बात लंबी और छोटी मेरी समस्या तो है पर मैं बुरा वहवार नहीं रखूंगी मेरी समस्या है परंतो मैं आपके साथ बुरा बरताव नहीं करूंगी क्योंकि मेरी समस्या है परंतो मैं उदास नहीं रहूंगी मेरी समस्या तो है परंतो मैं स्वयम की दया में लोटूंगी नहीं मेरी समस्या है परन्तु मैं अपने बोज परमेश्वर पे डालके परमेश्वर की सेवा में लगी रहूँगी अब आप लोगों को प्रभावित कर रहा है क्योंकि वे सोचते हैं बाप्रेबाप आप अपना जीवन कैसी चला रहे हैं मैं आपसे आज प्रार्थना करती हूं लिफावा धकेला बंद करिये ऐसे व्यक्ति कभी न बने जो की मध्यम श्रेणी का है और आपको केवल वही करना होगा जिसे करके आप परमेश्वर को क्रोध दिलाएंगे उसे घुसा करेंगे कितने जानते हैं मैं क्या बोल रही हूँ ओ हमें ऐसे लोग चाहिए जो उत्तम बनना चाहते हैं और उत्तम बनने का दाम चुकाएंगे मेरी लिए एक उत्तम ब्यक्ति केवल वही नहीं जो एक अधिक मिल जाए परन्तु किसी के नदेखते हुए भी वे अच्छा काम करें और हमेशा अच्छा काम करता रहे वो सही इसलिए करते हैं क्योंकि वो सही होता है और लोगों से अच्छा वहवार करते हैं मैं तुछ मन वाले मसी जो दूसरे मसी लोगों से नीच वहवार करते हैं उनसे बहुत तंग हूँ अपनी गाड़ी पर स्टीकर लगाकर मैक्डोनल्स जाकर चिड़ चिड़ापन और उतावलापन न दिखाएं अगर आपको अपनी मन मर्जी का कैचप नहीं मिलता है मेरा कैचप कहा है मैंने कैचप मांगा था तुमको हो क्या गया है कैचप तक नहीं ला सकते क्या कोई समझ रहा है मैं क्या कह रही हूँ मैं जानती हूँ आप मेंसे ऐसा कोई नहीं है आमेन दूसरों के संग अच्छा वहवार करना चाहिए चाहे हम समस्याओं से घिरे हुए हूँ हमें अनुशासन द्वारा स्वयम को मैत्री पूर्ण रखना चाहिए बाइबल ऐसा कहती है बाइबल अतीती सतकार करने को कहती है जानते है क्या हम सबका अपना एक व्यक्तित्व है और और मैं एक ऐसी महिला हूँ जो आप परिचित व्यक्तियों के साथ बात करना नहीं च कि मैं बिल्कुल सच बोल रही हूं पर आप जानते हैं क्या जब मैंने पढ़ा कि बाइबल में मैंत्री पूर्णा होने के बारे में क्या लिखा है तो मुझे विचार आया कि मुझे और मैंत्री पूर्णा बनना होगा तो मैं वह सब नहीं करना होगा जो तुम करती है आई आप सोचते होंगी कि मैं यहां आपको प्रवचन देकर क्या कर रही हूं पर देखे बात ऐसी है कि हम में ऐसी बाते होती हैं जो स्वभाविक रूप से हमारे लिए आसा नहीं है अगर हम शारीरिक का पिछा करें जब हम उन बातों को लेकर पाप में चलेंगे परंतु हम अपनी निर्बलता ओपर वश पास सकते हैं जब परमिश्वर के सामर्थे के द्वारा हम सही काम करने का चुनाव करते हैं भले इससे हमें आराम हो या नहो मैं इस प्रकार की व्यक्ति हो सकती हूँ जो स्वभाविक व्यक्ति के द्वारा बोले जैसे तुम्हे वॉल पेपर वहां लगाना होगा, तुम्हें ऐसा करना होगा, तुम्हें वैसा करना होगा, इसका क्या और उसका क्या, स्वभाविक रूप से परंतु अब में वैसी नह लोगों को उपर उठाना है उन्हें नीचे नहीं गिराना है उने सुक का हैसास करवाना है लगाई sa आप में अधागिता क्रोध अधिर या ip plat अपने बहुत से बच्चों निंद्धेगरा आप सोचते हैं क्या ये मेरा दोफ्टा क्या मैंने भो नहीं क्या में किया जो मुझे करना था क्या मुझे वह करना था जो मैने नहीं किया अपनी बेटी तक नहीं करना चाहिए क्योंकि उस समय जिस गड़बर में आप अपनी परीस्तितियों के कारण थी मेरी विचार से फिर भी आपने बहुत अच्छा काम किया इसलिए आपको पीछे पलट कर उस पर विचार तक नहीं करना चाहिए आप पीछे पलट कर बिलकुल भी विचार ना करें of कि यह अप जानते हैं अनियों लोग ऐसी स्थिति में किया करते हैं आप पूछेंगे आपको क्या लगता है मुझे क्या करना चाहिए वे आपको दस ऐसी बाते बताएंगे जो आपको करनी होंगी क्योंकि अब उन्हें अवसर मिलाये आपको आपकी बुराईयों का हिसास दिलाने का चलिए हम एक दूसरे को खुश करने के लिए क्यों नहीं जीते क्यों ना हम दूसरों के लिए प्रेणा और उत्थान और और आशिश बनते हैं क्यों नहीं बन सकते सारी वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं परन्तु सब लाबदायक नहीं जानते आप क्रोध से भरे रह सकते हैं और अपने मन में अशमा भी रख सकते हैं शायद आप सवर्ग जाएंगे परन्तु जीवन में आनन्द नहीं होगा क्योंकि आप सारा समय अपने जीवन में विश घोलते रहते हैं जानते हैं आप बाते परमेश्वर हमसे करने को कहता है वे हमारे लाप के लिए कहता है उसके लाप के लिए नहीं परमेश्वर नहीं चाहता आप किसी को क्षमा करें आदा समय तो उस व्यक्ति को आपकी शमा की आवशकता नहीं होती, उसका शमा करना आपके लिए आवशक है, कभी-कभी वे नहीं जानते आप क्रोध में है और उन्होंने आपका क्या भिगाडा है, हमें सही करना है क्योंकि वही सही है, हम बुरे विचार रखकर भी स्वर्ख जा सकते हैं, परन्तु परमेश्वर हमें उचाई पर बुला रहा है, आमेन, मेरा विश्वास है कि वो हमें उसका सही धंग से प्रतिन इधित्वा करने बुला रहा है, जैसा कि हम कर सकते हैं, पहला कुरिंटुस 10 के 23 पर चलें, 23 पर, वो लगबग वही बात जो उसने पहली बोली थी बता रहा है, केवल थोड़े अलग धंग से और में दोनों आपको बताना चाहती हूँ, सारी वस्तुएं मेरे लिए उचित हैं, हम सब करने के लिए आवाद हैं, पर ये डरो ना लगता है, परन्तु सब काम की नहीं है, सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं, परन्तु सब वस्तु उन्नती की नहीं चरीत्र के लिए, और न सारी वस्तुएं, सारी वस्तुएं आत्मी उन्नती देती हैं, दूसरे शब्दों में, पॉल उस बोला, मैं बहुत से काम तो कर सकता हूं, जो मुझे स्वर्ग जाने से रोग तो नहीं सकते, परन्तु लाब नहीं होगा, अगर वो आपको लाब नहीं पहुचाते, तो मैं वो नहीं करूँगा, अगर वो मेरा चरीत्र नहीं उजागर कर अगर वो मेरा आत्मिक और नैतिक उत्था नहीं करते, तो मैं वो नहीं करूँगा, क्या आज हम ये कल्पना करें कि हमारे जीवन में क्या परिवर्तन आएगा, किन्तु हम ये जो कहेंगे, अब से मैं वे सारे कारे करूँगा, जिससे मुझे और किसी दूसरे को भी लाब अगर इससे मुझे लाब नहीं होता, तो फिर मैं वो नहीं करूँगा, तो शरीर तो एकदम व्याकुल हो जाएगा है ना, मरकुस आठ में है, येशु ने कहा, उनका चेला बनने के लिए हमें अपने आप से इंकार करना होगा, अपने उपा से दुरुष्टी हटा कर, अपन संभव है, क्या आप दिन में अपने आप से इंकार करते हैं, आपको अपने आपको इंकार करना होगा, और अगर जरूरत पड़ी तो अपना मुझ खोल कर जोर से कहिए, नहीं, नहीं, हम ऐसा बिलकुल नहीं करेंगे, नहीं, हम वो बस तो बिलकुल नहीं खाएंगे, हमें समयाप स्वेम से बात कीजिए, इसकी द्वारा आप कोई लाप की बात तो करने लगेंगे, अपने श्वास दबा कर भून बुनाईएगा नहीं, जब कभी दबावाए, मीठी गुली खाने को मन करता है, नहीं, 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 मुझे हवाई जाने की बड़ी इच्छा है, यहाँ से भाग कर मुक्त हो जाओं, कभी-कभी हम अपने आप से सच बात करते हैं, परन्तो हमें अपने आप से अच्छी बाते करनी चाहिए, अभ्यास कीजिए नहीं बोलने का, आपके बीतर वो योग्यता होनी चाहिए, कि आप कुछ बातों को दूसरी बातों से अनुश इवन बिताएं, ये बड़ा महत्वा पुर्ण वचन है, अगर ये आपकी समझ में आया तो आप मेरी बातों को समझ जाएंगे, मैं चाहूंगी कि आप ध्यान देखी, बाइबल ऐसा नहीं कहती कि पाप मर गया, वो बोलती है हम पाप के लिए मर गए, दूसरे शब्दों म आपको अकेला छोड़ेगा, आपकी परिक्षा नहोगी, परन्त बाइबल कहती है, हमें पाप नहीं करना है क्योंकि हम पाप के लिए मर गये हैं, इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ ये कि हमारे बीतर गहराई में एक भाग है, नए जनम वाला भाग, जहां ये शू है, जो कि अच्छे कारिय करता है, वे बूरे काम करने की इच्छा नहीं रखता, वास्तों में मैं उन वस्तों के लिए मर गया, जो मुझे आपती में डालती है, मुझे वो, मुझे वो नहीं करना है। आपको इतना समझना चाहिए कि वे जो मुझ में है वो उससे भी उत्तम है, जो इस संसार का है, जो सर्व उत्तम है, जो आप में रहता है और जो भी परमेश्वर आपसे करने को कहता है, उसे पूरा करने को अनुगरह भी देता है, अगर जो चल रहा है मुझे अच्छा नहीं बचा रही हूं कभी-कभी मुझे अपने आप से ये कहना पड़ता है जॉयस अपना मूँ बंद रखो जी हाँ अपना मूँ बंद रखो तुम्हें और कुछ कहने की जरूरत नहीं है आप में से कुछ लोग ये सला अपना सकते हैं रोमियो 6 का 6 हम जानते हैं कि हमारा पुराना मनुश्यत्व येशु के साथ कुरूस पर चड़ाया गया ताकि पाप का शरीर निर्बल हो जाए हम आगे को पाप की दासतवन में ना रहे वो बोलता है ये मेरा भाग जो पाप के लिए मर गया तो ये भाग बल वाला भाग बनेगा और ये वो नया भाग है और जब मैं प्रभू को हाँ और अपने आपको इंकार करूंगी तब मेरा शरीर एक पाप के यंत्र के समान उप्योग में नहीं आएगा शैतान हमारे शरीर द्वारा शोर मचाना चाहता है और हमारा शरीर उसकी लालच करता है जिसकी उसे आदत थी मैं अक्सर एक कथा सुनाती हूँ जो इस समय मेरे ध्यान में आई मुझे चॉकलेट में मुंगफली बहुत पसंदे पर क्रिपा करके मुझे मद दीजिएगा क्रिपा करके आप मुझे चॉकलेट में मुंगफली मद दीजिएगा मुझे अच्छी तो लगती है परंत मुझे जरूरत नहीं किसी ने कुछ समय पहले मुझे दी तो मैंने मक्खन के बर्तन में चुपा दी जब आप मिठाई चुपाने लगता है तो समस्याओं का आरंभोने लगता है मैंने उन्हें चुपाया क्योंकि मैं नहीं चारती थी कि परिवार वाले उससे खाए मैंने उन्हें चुपा दिया और अपने आपको वच्चन दिया कि रात के खाने के बाद सिर्फ एक ही खाऊंगी तो रोज रात के खाने के बाद जब कोई नहीं देखता तो मैं अपने मक्खन के बरतन में इसे एक मुंग फली नकाल दी फिर कुछ रातो बाद मेरा शरीर बोला मुझे दो मुंग फलिया चाहिए कुछ और राते जाने के बाद वे बोला मुझे तीन मुंग फलिया दो फिर एक रात मेरा ध्यान गया इसके द्वारा मुझे शरीर और उसके वहवार के बारे में सीखने को मिला आपका शरीर वही मांगेगा जो आप उसे देते आएं है तब स्वभाविक रूप से जब आप उसे देना बंद कर देंगे वह उसी वस्तू के लिए मांग करेगा जिसकी उसे आदत पड़ी है परन्तू क्योंकि वे जो उससे दिया गया था उसी की आचना करता है तब से वह उसकी मांग करना रोग देगा वो आपसे नहीं मांगेगा और यह रहा एक प्रगटी करन आप 29 दिनों में नहीं मरेंगे आमेन इस दो करने से तो मैं मर जाओंगी नहीं मेरा वचन है कि आप नहीं मरेंगे और 30 दिन की समापती तक आप में एक नयास वभाव उत्पन होगा आमेन तो फिर एक रात मैंने अधिक बोजन कर लिया, तब मुझे मुझपली की चाहन हुई, तब ऐसा था कि मुझे मुझे मुझपली चाहिए ही नहीं, पर मैंने अपने शरीर को बोलते सुना, मुझे मुझपली दो, मुझे मेरी मुंपली चाहिए मैंने विचार किया मुर्ख शरीर मेरा पेट भरा है मुझे मचली हो रही है तू चौकलेट वाली मुंपली मांगता है हललुया अपने आपको इंकार करिए वू, हललुया वचन बारा और तेरा इसलिए पाप को अपने नाशवान शरीर में राजय ना करने दो और तुम उसकी बुरी इच्छाओं के अधिन न रहो अपने अंगों को अधर्म के हत्यार होने के लिए पाप को मत सौपो न तुम अपने अंगों को अधर्म के हत्यार होने के लिए पाप को सौपो पर स्वायम को मरे हुओं में से जी उठा हुआ जानकर अपना शरीर परमेश्वर को सौब दो और अपने अंगों को धार्मिक ताके हत्यार होने के लिए परमेश्वर को अरपीत कर दो आमेन जिस विचार को प्रस्तूत करके मैं आज का कारेकराम समाप्त करूँगी वो बड़ा साधारन पर बड़ा शक्तिशाली है मुझे विश्वास है हमारा कोई दर्शक है जो ये सुनने की प्रतीक्षा में है प्रभू तुमसे प्रेम रखते हैं जी वे प्रेम रखते हैं मैं जानती हैं प्रभू सारे संसार से प्रेम रखते हैं प्रभू सबसे प्रेम रखते हैं पर प्रभू तुमसे प्रेम रखते हैं उनका प्रेम बिना शर्तों का है तुम्हे ना तो परिश्रम या योगियता से उसे पाना है परमिश्वर केवल तुमसे प्रेम करते हैं यदि आपने उसे ग्रहन किया और कारिय करने दिया तो ये आपके जीवन में जरूर चंगाई लाएगा और आप स्वयम को संतुलन से प्रेम करने लगेंगी स्मरण रहे कि प्रभू आपसे प्रेम रखते हैं आप विशेश हैं उसने आपके जीवन के लिए बड़ी योजना बनाई है मैं चाहूंगी आप ये आज अधिक समय दहराएं परमिश्वर मुझसे प्रेम रखता है प्रभू आपको आशिश्टे